Very good evening to all the dear students. आज हम लोग एक प्रश्न करने जा रहे हैं। जैसा कि आप बोर्ड पे प्रश्न लिखा हुआ देख सकते हैं। प्रश्न लिखा है कि एक बाग में आम के 2304 पेड़ हैं। एक बाग में आम के 2304 पेड़ हैं, प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं। ध्यान से प्रश्न समझिए, प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितनी की बाग में पंक्तियाँ हैं, तो बाग में कुल कितनी पंक्ति हैं? सबसे पहले इस प्रश्न को समझिए। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेकर आपको इस प्रश्न को समझा रहा हूँ। प्रश्न आपसे ये कह रहा है कि बाग में टोटल तो आम के जो पेड़ हैं वो 2304 हैं, लेकिन आगे कह रहा है कि प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितनी कि बाग में पंक्तियां हैं। उदाहरण के तौर पर अगर बाग में चार पंक्ति हैं, चार पंक्ति हमने बनाया एक उदाहरण के लिए समझाने के लिए, ताकि प्रश्न की आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छे से बने। उदाहरण के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ कि प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितनी कि बाग में पंक्तियां हैं। अगर हम मान लेते हैं ये टोटल बाग है और उस बाग में एक दो तीन चार पंक्तियां हैं, तो प्रत्येक पंक्ति में जो पेड़ों की संख्या होगी ना माय डियर स्टूडेंट्स, वो भी कितनी होगी? चार ही होगी। ये कहने का तात्पर्य है ना। चार अगर पंक्ति है तो प्रत्येक पंक्ति में जो पेड़ों की संख्या होगी वो संख्या भी चार ही होगी। देखिए अगर चार पंक्ति है तो हर पंक्ति में चार चार पेड़ होंगे, यही आपसे प्रश्न कह रहा है। तो आपसे पूछा है तो बाग में कुल कितनी पंक्तियां हैं, तो बाग में टोटल पंक्ति कितनी होगी। तो अगर हम बाग में कुल पंक्तियों की संख्या निकाल देंगे तो प्रत्येक पंक्ति में कितना आम का पेड़ होगा वो भी हम पता कर लेंगे, क्योंकि दोनों की संख्या बराबर होगी। तो आइए इस प्रश्न को हल करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे जो आपका कंडीशन दिया हुआ है उस कंडीशंस को आप लिख लीजिए। कंडीशन क्या दिया है? प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितनी कि बाग में पंक्तियां हैं। तो आप लिख सकते हैं प्रत्येक पंक्ति में पेड़ों की संख्या बराबर प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ होंगे जितनी कि बाग में पंक्तियां होंगी। तो प्रत्येक पंक्ति में पेड़ों की संख्या बराबर बाग में पंक्तियों की संख्या, बाग में पंक्तियों की संख्या, ये कंडीशन सबसे पहले आप लिख लें, यानी कि प्रत्येक पंक्ति में जितना पेड़ होगा बाग में उतनी ही पंक्तियों की संख्या भी होगी। अब हमारे पास टोटल कितने आम के पेड़ हैं, प्रश्न अनुसार, यानी हमें जो प्रश्न में दिया है उसके अनुसार बाग में कुल पेड़ों की संख्या बराबर 2304। पहले हम ये लिख लेंगे कि बाग में पेड़ों की कुल संख्या बराबर 2304। तो अब हम यहाँ से बाग में कुल कितनी पंक्तियाँ हैं तो लिखेंगे बाग में पंक्तियों की संख्या, बाग में पंक्तियों की संख्या बराबर बाग में जितने पेड़ हैं उसका हम क्या निकाल देंगे, वर्गमूल निकाल देंगे, यानी कि स्क्वायर रूट निकाल के लेके आ जाएंगे। और हम सब जानते हैं <clears throat> प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के द्वारा हम इसको हल कर सकते हैं। 2304 है, इकाई के स्थान में कितना है, चार है, तो दो से कट जाएगा, दो एक कम्मा दो, दो एक कम्मा दो, एक बचा दस हो गया, दो पाँच दस, दो दूनी चार। अभी इकाई के स्थान पे दो, अभी भी दो से कटेगा, दो पाँचे दस, एक बचा पंद्रह, दो साते चौदह, एक बचा बारह, दो छः के बारह, अभी भी दो से कट जाएगा, दो दूनी के चार, एक बचा सत्रह, दो आठे सोलह, एक बचा और फिर सोलह, दो आठे सोलह, फिर दो से कटेगा, दो एक कम्मा दो, दो चौके आठ, दो चौके आठ, फिर दो से कट जाएगा, दो साते चौदह, दो दूनी चार, फिर दो से कटेगा, दो तिहाई छः, दो छः के बारह, फिर दो से कटेगा, अठारह दूना के छत्तीस, अभी भी दो से कट जाएगा, दो नवा अठारह, तीन तिली के नौ और तीन एक कम्मा तीन। जो इसका प्राइम फैक्टर आया है, अभाज्य गुणनखंड आया, उसको लिख लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी दो हज़ार तीन सौ चार में दो कई बार आया है, तीन चार पाँच छः सात और आठ, और तीन कई बार आया है, दो बार। और हम जानते हैं स्क्वायर रूट जब निकालते हैं, वर्गमूल जब निकालते हैं तो दो दो का जोड़ा बनाते हैं, एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर, चार पेयर और पांच पेयर। एक दो यहाँ से, यहाँ से, एक दो यहाँ से और एक तीन यहाँ से, दो दूना के चार, चार दूना के आठ, आठ दूना के सोलह, सोलह तीन अड़तालीस।
तो बाग में कुल पंक्तियों की संख्या कितनी है? अड़तालीस है। आप लिख सकते हैं बाग में कुल पंक्तियों की संख्या बराबर अड़तालीस है। अगर मैं आपसे पूछूं बाग में प्रत्येक पंक्ति में कितने आम के पेड़ हैं, तो आप कहेंगे कि प्रत्येक पंक्ति में जो पेड़ों की संख्या है वो बाग में पंक्तियों की संख्या के बराबर है। इसका मतलब प्रत्येक पंक्ति में 48 पेड़ लगे हुए हैं। तो ये भी लगे हाथ, ये भी आप समझ लें कि प्रत्येक पंक्ति में पेड़ों की संख्या बराबर 48। अब हम इस प्रश्न में इसका आंसर चेक करेंगे कि क्या हमारा ये जो 48 आया है ये सही है कि नहीं है। किस प्रकार से चेक करेंगे इसे आप ध्यान से समझें। जैसे हमारे पास टोटल पंक्तियाँ 48 है, जैसे यहाँ पे हो जाएगा 5, ऐसे डॉट डॉट करके यहाँ हो जाएगा 48 पंक्ति हैं, राइट। टोटल पंक्तियों की संख्या कितनी हो गई? 48। तो बाग में जो पेड़ों की संख्या होगी ऑल my dear students, प्रत्येक पंक्ति में पेड़ों की संख्या कितनी होगी आप बता दें। आप कहेंगे कि सर प्रत्येक पंक्ति में ऐसे करके 48 पेड़ होंगे, यानी ये पेड़ नंबर अड़तालीसवा है। उसी प्रकार से इसमें भी जो पेड़ लगेंगे लास्ट में 48 पेड़ लगेंगे। तो ऐसे हर पंक्ति में 48 पेड़ लगेंगे। हर पंक्ति में कितने पेड़ लगेंगे? 48, राइट। और हर पंक्ति में 48 पेड़ लग रहे हैं, हर पंक्ति में 48 पेड़, और पंक्तियों की संख्या कितनी है? 48 है। इसका मतलब अगर हम 48 का वर्गमूल निकालते हैं, यानी वर्ग निकालते हैं, 48 गुणे 48, यानी अगर हम 48 का वर्ग निकालते हैं और वो वर्ग 2304 आ जाए, कितना आ जाए? 2304, तो हमारा इसका मतलब आंसर क्या है? सही है। तो वर्ग निकालने का तरीका हमने बताया, आठ अठाई चौंसठ, चार चौके सोलह, चार आठ बत्तीस, बत्तीस दूना के चौंसठ, चार छः चार दस के जीरो हासिल लगल एक, छः छः बारह एक तेरह के तीन हासिल लिया एक, एक एक दो, दो हज़ार तीन सौ चार आया ना, बिल्कुल बराबर आ गया। इसका मतलब हमारा आंसर क्या है? सही है। तो आप कह सकते हैं कि बाग में कुल पेड़ों, प्रत्येक पंक्ति में अड़तालीस पेड़ लगे हुए हैं और बाग में कुल पंक्तियों की संख्या भी अड़तालीस है। अब हम देखेंगे इसी से संबंधित एक दूसरा प्रश्न।